ऑल राइट, सो इस पर्टिकुलर वीडियो में देखिए हम लोग डिस्कस करेंगे Sunya IAS के मॉक टेस्ट जो है full length test 1 and full length test 2, right. तो देखिए ये भी आजकल थोड़ा मार्केट में चलता रहता है, ठीक है, तो इसको भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, राइट। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं, जिसने टेस्ट नहीं भी दिया कोई बात नहीं, आप इंपॉर्टेंट पॉइंट सुन लो, राइट। तो सबसे पहले आता है देखिए काउंटर साइक्लिक जो फिस्कल पॉलिसी है वो, वो क्या होती है, what is a counter cyclic fiscal policy, right. तो इसमें देखिए तो जो स्टेप्स गवर्नमेंट लेती है, ठीक है, वो क्या होते हैं, वो against the direction of economic cycle जाता है। यानी अगर स्लो डाउन हो रहा होगा, रिसेशन आ रहा होगा, तो गवर्नमेंट क्या करेगी, तो government will go for a मतलब increase in the expenditure, right, जाकि इससे कम हो सके, ठीक है, राइट, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। सिमिलरली अगर इकोनॉमी बहुत तेज़ भाग रही होगी तो, तो वो क्या करेगी, तो government will try to do something कि जिससे कि इकोनॉमी को थोड़ा सा स्लो डाउन किया जाए, जैसे टैक्स वगैरह बढ़ा देगी, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो एक होता है काउंटर साइक्लिक फिस्कल पॉलिसी और एक होता है प्रो साइक्लिक। तो प्रो में क्या होता है, जिस तरफ को इकोनॉमी जा रही है उसी तरफ को और पुश करेगी, राइट, ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पे ध्यान रखिएगा, राइट। नेक्स्ट आता है डॉक्सिंग। तो डॉक्सिंग में याद रखिएगा डीपीआई, जब पर्सनल इन्फॉर्मेशन को कोई रिवील कर दे आपकी ऑनलाइन, ठीक है, नंबर वंबर शेयर कर दे, एंड फिर क्या होता है उससे बुलिंग वुलिंग हो जाती है, ठीक है। देन आता है कैंटिलॉन इफेक्ट, ठीक है, तो कैंटिलॉन इफेक्ट याद रखिएगा, uneven effect of inflation on goods and asset, ठीक है, this is called as Cantillon effect, ठीक है, राइट, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, this is the uneven effect of inflation on goods and asset, ठीक है। तो मनी सप्लाई, परचेजिंग पावर, इससे रिगार्डिंग है ये, आप पूछ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, ठीक है, जेम्स वेब टेलीस्कोप। तो जेम्स वेब टेलीस्कोप याद रखिएगा, this would not orbit the earth but it would orbit the sun, ठीक है। ये इस बार UPSC के मेंस में भी आया था जेम्स वेब टेलीस्कोप, ठीक है, from and this is from 1.5 million kilometres away from the earth, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो सन को ऑर्बिट करेगा जेम्स वेब टेलीस्कोप, ये आपको पता होना चाहिए। देन किसके द्वारा बनाया गया है, तो ये NASA, ESA, Canadian space agency, इन तीनों ने मिलकर बनाया है, तो ये ध्यान रखिएगा एनईसी, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं एनुअल फ्रंटियर रिपोर्ट किसकी है, तो ये आपका आता है यूएनईपी की, ठीक है, एएफयू, ठीक है, एफयूयू, तो यूएनईपी की आती है, ठीक है, इस तरीके से कभी आ जाए तो याद रखिएगा, ठीक है, यूएनईपी, ठीक है। उसके बाद देखिए कुछ ने कहा था सर आप वर्ड मेमोनिक वगैरह क्यों ये बनाते हो, भाई याद करने का तरीका हो जाता है, ठीक है। अब किसी को याद है, हाँ सर जेम्स वेब में आपने एनईसी बनाया था तो नासा है, ईएसई है, कैनेडियन है, ठीक है, एनुअल फ्रंटियर रिपोर्ट है तो एफयू, मैंने एफयू याद रखा है तो यू से फिर यूएनईपी है, तो यानी यू से ऑर्गेनाइजेशन का नाम है, समझ लो। इट इज़ जस्ट दैट ये मेरा तरीका है जिससे मुझे ना चीज़ें ज़्यादा याद होती है, इसकी वजह से मुझे कम रिवाइज़ करना पड़ता है, ठीक है। सो देखिए माई ऑब्जेक्टिव is कि भाई जितना जल्दी वो ब्लड में जाए उतना उतना मेरा लोड कम होगा, क्योंकि अगर मैं बार बार रिवाइज कर रहा हूँ तो फिर मैं मेहनत ही कर रहा हूँ ना, ठीक है। तो that is why I try to make mnemonics, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आता है IT act 2000, it doesn't recognise right to be forgotten, please remember this, ठीक है। देन डेटा प्रोटेक्शन कमेटी किसके अंदर बनी थी, B N Shri Krishna committee and not Puttaswamy, याद रखिएगा। पुट्टास्वामी जजमेंट था, ठीक है, जिसमें आपको राइट टू प्राइवेसी को फंडामेंटल राइट दिया था, but B N Shri Krishna committee के अंडर जो डेटा प्रोटेक्शन लॉ है वो आया था, ठीक है, राइट, ये हमने बात कर लिया। नेक्स्ट बात करते हैं ईसीआई, तो election commission of India has no power to deregister the political party, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। Then legal, professional, NGOs, ठीक है, रिसर्च साइंटिस्ट, ये सब किसका पार्ट है? ये सब क्वानरी सेक्टर का पार्ट है, ठीक है, ये सब क्वानरी सेक्टर का पार्ट है, ठीक है। देन घवर ऑयल फील्ड कहाँ है? तो घवर सा, ठीक है, तो घवर, ठीक है, दिस इज साउ सऊदी अरेबिया, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा घवर सऊदी अरेबिया, ठीक है, तो घवर सा, ठीक है, this is the world's biggest conventional oil field by production as well as in reserve, ठीक है, तो घवर ऑयल फील्ड आपको पता होनी चाहिए सऊदी अरेबिया की है। Then China has the biggest shale gas reserves in the world, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, राइट। एंड आई थिंक सबसे ज़्यादा भी produced is, if I am not wrong, is US, ठीक है, चेक कर लेना। Then CAG can't attend the, uh, sittings of the parliament, right, and but he can attend the sittings of the PAC, public account committee, याद रखिएगा। तो CAG sitting of the parliament को अटेंड नहीं करता, ठीक है, पार्लियामेंट्री सिटिंग को नहीं करता, पार्लियामेंट्री कमेटी में वो अटेंड करता है, ठीक है। Only and only attorney general of India एक ऐसा ऑफिसर है, he is the only officer, uh, who can attend the parliamentary meetings, ठीक है, पार्लियामेंट्री जो प्रोसीडिंग्स है उसको अटेंड कर सकता है। इवन द सॉलिसिटर, जो सॉलिसिटर जनरल है वो भी नहीं अटेंड कर सकते, याद रखिएगा। तो पूछ सकता है ए जी आई कैन अटेंड, ठीक है, कैग कैन नॉट, ठीक है, बट जो पार्लियामेंट्री कमेटी है उसमें कैग कैन, ठीक है। देन पल्सेस याद रखिएगा, 11% ऑफ द नेट सोन एरिया है, ठीक है, हमारे देश में, राइट, 11% के आसपास है, 10-11% के आसपास। And India largest producer as well as consumer of pulses in the world है। Also it is the largest importer. तो देख रहे हो, तो ऐसे पूछ सकता है, क्रॉप को डिफाइन कर देगा, India is the largest producer, India is the largest consumer as well as importer, तो क्या आंसर होएगा? तो पल्सेज है, ठीक है यार। And Rajasthan, Maharashtra, MP, these are the major pulse producing states, ठीक है, पल्सेस को। Then Microsoft was the first company to join the ONDC, ठीक है, open network for digital commerce, right. India is not a member of RCEP, पता होना चाहिए। यूएसए भी नहीं है, याद रखिएगा, जबकि जापान है, ठीक है, जापान, चाइना, ये सब क्या है, आरसीईपी का मेंबर है, जबकि India as well as USA नहीं है, ठीक है। देन पंटाल वेटलैंड्स कहाँ, ये ब्राज़ील के हैं, these are the world's largest wetlands, ठीक है। तीन कंट्री को ये ज्वाइन करते हैं, तीन कंट्री में फैले, आपको तीनों का नाम मुझे बताना है, ठीक है। एक का तो ऑब्वियसली बात है मैंने बता दिया, ठीक है, बाकी दो का बताओ। नेक्स्ट बात करते हैं तेंदुलकर कमेटी। तो it rejected the calorie based methodology in favour of, right, मतलब कैलोरी बेस्ड को रिजेक्ट किया था, and it brought a broad based मतलब, अ, स्पेंडिंग, ठीक है, हेल्थ, एजुकेशन, अ, इलेक्ट, अ, ये इस सब में, इन सब में आपको ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है, राइट, इलेक्ट्रिसिटी, इन सब पे फोकस करो, ठीक है। तो देखो मैंने कैसे आ रखा है कि ते भाई तेंदुलकर है तो तेंदुलकर ब्रॉड सोचेगा, तेंदुलकर भाई वर्ल्ड क्लास बैट्समैन है, ठीक है, तो वो ये नैरो ये नहीं है कि सिर्फ खाने के बेस पे, कैलोरी के बेस पे जज कर दो कौन पुअर है, वो ये देखेगा health, education, electricity. So it rejected the these narrow basis and formed a broad base poverty line, ठीक है, याद रखना। देन डॉक्ट्रिन ऑफ रिपग्नेंसी क्या होता है, ठीक है, तो ये होता है आपका inconsistency between the state made laws and the union made laws, ठीक है, राइट, ठीक है, तो तब ये डॉक्ट्राइन ऑफ रिपग्नेंसी आता है इस, अ, इनकंसिस्टेंसी वगैरह को सॉल्व करने के लिए, ठीक है, प्लीज़ रिमेंबर।
और इस केस में देखिए क्या होगा, इस केस में जब भी सेंट्रल लॉ या स्टेट लॉ कॉन्फ्लिक्ट करेगा तो ऑब्वियसली बात है the union law would prevail, ठीक है। तो ये चीज़ आएगा। तो डॉक्ट्रिन ऑफ रिपग्नेंसी याद रखिएगा, कब आता है ये, जब, अ, इनकंसिस्टेंसी आता है, तो रिस इनकंसिस्टेंसी आर आई एस, ठीक है, तो आर आई एस यू रीसू याद रखिएगा, रीसू inconsistency between state and union made laws, तो रीसू तब आएगा, तब कब आएगा, जब रिपग्नेंसी का केस आएगा, ठीक है, राइट, मैट्रिक्स मैच टाइप का आ सकता है। देन अमरावती, अ, भुक्की, अ, ये टोका एंड बंगर, ये क्या है, ठीक है, तवा सॉरी, ठीक है, तो ये क्या है, this are the tributaries of Narmada. तो पूछ सकता है भाई नर्मदा की, अ, ट्रिब्यूटरीज कौन कौन सी है, तो भूखी, ठीक है, देन उसके बाद भुक्की, तवा, अमरावती, ठीक है, बैंगर, तो ये सब क्या है, ये नर्मदा की ट्रिब्यूटरीज है। आई होप मैं ये सही प्रोनाउंस कर रहा हूँ, ठीक है। देन अरितापत्ती विलेज, ठीक है, ये मदुराई में है, and Tamil Nadu, this is the first biodiversity heritage site of Tamil Nadu, ठीक है, and this is not in Kerala, तो प्लीज रिमेंबर दिस। देन आजीविका जो सेक्ट था, it opposed Buddhism as well as Jainism, ठीक है, please remember this. Then edge, edge computing is about processing the data closer to where it is generated. तो इससे क्या होता है, इससे एक आप कह सकते हो कि, अ, डिसेंट्रलाइज प्रोसेसिंग फैसिलिटी को बनाया जाएगा तो फास्टर प्रोसेसिंग होगा, ठीक है, रादर देन कि एक सेंट्रलाइज जगह पे आप डेटा को ले जाओ एंड प्रोसेस करो। सो एज कंप्यूटिंग में आप डिसेंट्रलाइज प्रोसेसिंग की बात करते हो, राइट। एंड ऑब्वियसली बात है, it has a low latency, high speed as compare to cloud computing, ठीक है। Then electoral bonds are notified for purchase by the central government from time to time, remember this, not the मतलब ये आपका, अ, election commission. Then classification of parties state wise national wise कहाँ लिखा है ये, क्या कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है? नहीं, द इलेक्शन सिंबल्स ऑर्डर में लिखा है, please remember this. Then cryptogams क्या होते हैं? So these are the hidden reproduction, uh, मतलब मीन्स हिडन रिप्रोडक्शन, यानी यहाँ पे आपको कोई, कोई सीड, कोई फ्लावर्स, ठीक है, ये सब आपको, अ, मतलब दिखेगा, ठीक है, बट कोई सीड नहीं होगा, ठीक है, मतलब बिना सीड के, these are non seed bearing plants, ठीक है, यहाँ पे कोई सीड नहीं है, कोई फ्ला-, फ्लावर्स नहीं है, ठीक है, बस इनका रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है, जैसे एल्गी हो गया, फर्न्स हो गया, तो ये, ये आपको क्रिप्टोग्राम्स की कैटेगरी में, मतलब सिंपल है कि कोई सीड नहीं है, कोई फ्लावर नहीं है, स्टिल ये लोग क्या कर रहे हैं, ये आगे अपना प्रोडक्शन कर रहे हैं, आ-, आगे अपनी जनरेशन वगैरह को बढ़ा रहे हैं, ठीक है, तो this is called as cryptogams, ठीक है, हिडन रिप्रोडक्शन, ठीक है, राइट। तो एल्गे फर्न्स का एग्जाम्पल ध्यान रखिएगा, राइट। एंड इंडिया का फर्स्ट क्रिप्टोगैमिक गार्डन कहाँ है, तो ये अपने यहाँ उत्तराखंड देहरादून में बना है, ठीक है, और क्रिप्टोग्राम का एग्जाम्पल बता दिया algae. Then total expenditure on social impact assessment should not exceed 2.5% of the total C S R, और 50 लाख से ज़्यादा, ठीक है, ये नहीं होना चाहिए, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। देन युगांतर किसके द्वारा था? वाई बी, तो बरेंद्र कुमार घोष, ठीक है, रिमेंबर दिस, ठीक है। And it was a covert revolutionary movement in Bengal, ठीक है, not by the Ghadar party, ठीक है। लगता है कि युगांतर गदर का था, नहीं, ये वाई आपका बी, वाई बी बंगाल, ठीक है, बरेंद्र कुमार घोष, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, not by Ghadar party. Then Kirti Kisan movement, it was started by the leaders of the Ghadar party, ठीक है, इन 1928, रिमेंबर दिस, ठीक है। And it use to organise the labour, industrial workers for revolutionary activities, ठीक है। एंड जैसे इनका गदर लीडर थे एक भाई संकोश, अ, सिंह, संतोख सिंह, तो इनके द्वारा ये स्टार्ट किया गया था, ठीक है। तो यार यह कीर्ति किसान मूवमेंट किससे है, ठीक है, तो के के एम जी, ठीक है, तो ये आपकी, अ, जो है गदर पार्टी से एसोसिएटेड है, ठीक है, इनके लीडर्स के द्वारा स्टार्ट किया गया था, ठीक है, राइट। अच्छा, एक ये आजकल बड़ा क्वेश्चन चलता है सी सैट का, इसको भी यहीं पे रिवाइज कर लेते हैं कि angle between minute hand and hour hand, ठीक है, क्या होता है। तो 60 into hour hand minus 11 into minutes hand upon 2, ये इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है। एंड इससे आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, बट ये याद रखना है इसमें एंगल पॉजिटिव तब आएगा जब आवर हैंड आ गए, अगर एंगल नेगेटिव आ रहा है इसका मतलब मिनट हैंड आ गया, ठीक है, राइट। तो जैसे सपोज का पूछता है आपसे 11.30, ठीक है, बताओ the angle between the, um, uh, 11 dot, चलो 32 करता हूँ, ठीक है, 11.32 पे आवर हैंड और मिनट हैंड के बीच में एंगल कितना है, तो आवर है 11 तो 11 डाल दो, ठीक है, 60 इंटू 11, ठीक है, माइनस मिनट कितना है 11 into 32 divided by 2, answer आ जाएगा एंगल, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखने पूछ सकता है, ठीक है, और इनफैक्ट दो चार बार पूछा भी गया इस पर सवाल, ठीक है, पता नहीं मैंने कहीं फॉर्मूला वॉर्मूला दिखा तो मैं नोट कर लिया था। आगे बढ़ते हैं, डिविजिबिलिटी रूल के बारे में बात करते हैं, ठीक है, वाह यार सी साइड भी हो रहा है, ठीक है। डिविजिबिलिटी रूल ऑफ 3 क्या कहता है कि सम को सिंपली 3 से डिवाइड कर दो। डिविजिबिलिटी, डिविजिबिलिटी रूल ऑफ 6 क्या कहता है कि it should be divide by 2 and 3। डिविजिटिव, डिविजिबिलिटी रूल ऑफ 9 क्या कहता है कि सम को 9 से डिवाइड करो। एंड डिविजिबिलिटी रूल ऑफ 11 क्या कहता है, odd number minus even number का सम, ठीक है, odd sum minus even sum जो डिजिट्स होते हैं, ठीक है, should be divisible by 11। जैसे 1 2 3 है तो ऑड प्लेसेस पे कौन कौन से हैं उसका सम माइनस इवन प्लेसेस पे कौन से हैं, ठीक है, उसका sum 2 should be divisible by 11 जो कि नहीं है, ठीक है, राइट। तो ऐसे ध्यान तो 123 is not divisible by 11, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, <clears throat> ये एग्जाम्पल दिया हुआ है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है, 1331 का है तो देख सकते हैं, ठीक है। कैलेंडर याद रखिएगा कि कैलेंडर में नंबर ऑफ ऑड डेज कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो difference plus number of leap year divided by 7, ये आपको नंबर ऑफ ऑड डेज देता है, ठीक है। जैसे फिफ्थ जून 2022 को संडे है तो फिफ्थ जून 2027 को क्या होगा, ठीक है, तो डिफरेंस ऑफ द ईयर कितना आ रहा है, ठीक है, 2027 माइनस 2022, तो 5 साल का डिफरेंस है, ठीक है, right. Plus number of leap year कितने आते हैं, तो लीप ईयर 22 से 27 के बीच में कितने आते हैं, एक जो है आपका 2024, ठीक है, तो 5 प्लस 1 6 डिवाइडेड बाय 7, तो 6 आ रहा है रिमाइंडर, यानी 6 is the number of odd days. तो अगर इस दिन संडे है तो संडे प्लस 6, इस दिन क्या होगा, सैटरडे, 2027 फिफ्थ जून को सैटरडे होगा, सिंपल, ठीक है। तो इस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। तो सेम डेट से सेम डेट याद रखना, फिफ्थ जून से फिफ्थ जून तक आप जाओ, ठीक है। तो वो ऐसे कैलकुलेट होता है कि difference of the year plus number of leap year divided by seven, ठीक है, फाइन। तो ये हमने क्या कर लिया, ये हमने यहाँ पे शून्य का जो मॉक टेस्ट नंबर कौन सा है, ठीक है, वन, उसको कॉम्प्रिहेंसिवली डिस्कस कर लिया। अब जो हम डिस्कस करेंगे वो हम डिस्कस करेंगे शून्य का मॉक नंबर टू, ठीक है। तो दो मॉक टेस्ट शून्य के भी डिस्कस कर लेंगे।